Welcome to all my dear student, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। आइए स्टूडेंट, आज लोग हम लोग देखने वाले हैं class eight Horizon my book of social science है, बुक का नाम, सेक्शन है social and political life, chapter 9, जिसका नाम है economic presence of the government. चलिए टिक द करेक्ट ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आए, इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूल जाइएगा। तो चलिए first question, the planning commission was set up in India in which year? Planning commission किस ईयर में सेटअप की गई थी भारत में? 1930, 40, 50। राइट आंसर है 1950 में। What are multipurpose project useful for? Multipurpose जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो किस लिए यूजफुल होते हैं? जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी के लिए, इरिगेशन के लिए या दोनों के लिए? राइट आंसर है both first and second. Which scheme provides free meals to children during the school hour? Schools hour में, स्कूल के समय में फ्री मील, खाना पीना उनको फ्री प्रोवाइड करा जाता है। क्या कहते हैं उसको? M D M S, U B S P, P M R Y. तो राइट नाम है एम डी एम एस, यानी मिड डे मील का नाम शायद आपने सुना होगा। चलिए, in which year was the Indian railway nationalise? Indian railway को कब नेशनल राष्ट्रीयकरण कब किया गया? 1950, 1951, 1947। राइट आंसर है 1951। When was the National Literacy Mission launched in India? National Literacy Mission Bharat में कब लॉन्च किया गया था? 1988, 1986, 1987। राइट आंसर है 1988। फिल इन द ब्लैंक्स की बात करते हैं। Fill in the blanks serve many purposes at one and the same time. ये पर्पस सॉल्व करती है, बहुत सारे पर्पस सर्व करती है सेम टाइम पे। River valley projects. Self employment was provided under the full stop योजना, फिल इन द ब्लैंक्स योजना। कौन सी योजना है? तो ये है एस जी वाई एस, यानी ये है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इसका नाम है। Fill in the blank scheme includes integrated rural development programme, यानी ये स्कीम में क्या है? इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। क्या नाम है? नाम है self employment. Fill in the blanks plans are there for the economic development of the country. इसमें प्लान्स होते हैं economic development of the country के लिए, इसको कहते हैं 5 year plans. Fill in the blank introduce railway in India, Bharat में रेलवे को इंट्रोड्यूस किया है ना ब्रिटिशर्स ने, अंग्रेजों ने। ट्रू और false question first, up to 2017 the planning commission has developed 11 5 years plan. 2017 तक, ठीक है, प्लानिंग कमीशन ने अपने कितने कंप्लीट कर लिए थे? 11 5 इयर्स प्लान कंप्लीट कर लिए थे। False. Jawahar Gram Samriddhi Yojana aims at providing self employment to the rural people. ये जो योजना है जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, इसका जो एम है, टारगेट है, वो है प्रोवाइड कराना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट रूरल ग्रामीण लोगों को। False. Employment assurance scheme was launch in 2002 and 3। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम जो थी वो लॉन्च की गई 2002-3 में। क्या सही है? It's false.
Airways are called the lifeline of the country. Airways को लाइफलाइन कहा जाता है कंट्री की, सही है? False. India has the largest railway network in the world. India के पास सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है। False. <clears throat> Short answer type question देखते हैं। When was planning commission set up by the Indian government? भारतीय सरकार के द्वारा कब, है ना, प्लानिंग कमीशन सेटअप किया गया? ये है 1950 में द government of India, है ना, प्लानिंग कमीशन सेटअप किया गया। From when and what has replace planning commission? कब, ठीक है, फ्रॉम व्हेन कब से, और है ना, एंड व्हाट हैज ये किसने, है ना, किया रिप्लेस प्लानिंग कमीशन को। तो ये है भाई हमारा up to 2017 India has seen 12 year 5 year plan. 2017 तक 12 5 ईयर प्लान कंप्लीट कर लिए थे। उसके बाद आ चुका है NITI Aayog has replaced the planning commission and has launched a 3 year action plan from April 1 2017 onwards। यानी 2017 में इसको क्या कर दिया गया, रिप्लेस कर दिया गया नीति आयोग के द्वारा। और इसका 3 ईयर प्लान होता है। कितने साल का प्लान होता है? 3 इयर्स प्लान होता है। और वो भी कब से शुरू हो रहा है? अप्रैल 2017 से। What are multipurpose project? Multipurpose project क्या होते हैं, चलिए जानते हैं। The various rivers valley project which serve many purpose at the same time is known as multipurpose project. यानी बहुत सारी जो रिवर वैली होती है हमारी, है ना, वो सर्व करती है क्या, बहुत सारे पर्पज एक टाइम पे, at the same time, same time पे बहुत सारे पर्पज सॉल्व कर देती हैं, इन्हीं को कहा जाता है multipurpose projects. Name two programs undertaken by government of India to reduce poverty. यानी कि भारतीय government के द्वारा जो कदम उठाए गए हैं, जो स्टेप्स लिए गए हैं, प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं पॉवर्टी को रिड्यूस करने के लिए, उनके बारे में बताइए। किन्हीं दो के बारे में। एक है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, जबकि दूसरा है wage employment programme. Why is it essential for any state to control the menace of price rise? यानी अचानक से सब्जियों के, कभी दालों के भाव आपने देखे होंगे बढ़ जाते हैं, तो ये मिनेक ना क्रिएट हो, इसकी कंट्रोल करना स्टेट government को क्यों जरूरी है किसी भी स्टेट को? To check inflation and price rise. State का मतलब जहाँ पे समझ रहे हैं ना, राज्य, राज्य से नहीं है ना, government से, सरकार से, तो स्टेट की भी हो सकती है। And price rise and to maintain the economic stability, ठीक है। To check inflation and price rise, जो है ना महंगाई बढ़ेगी उसको रोकना है भाई, प्राइस राइज को है ना रोकना है, and to maintain the economic stability, और है ना बाजार में क्या रहा है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बनी रहे, समाज में ही बनी रहेगी फिर। Long question answer. First, elaborate the steps taken by Indian government to improve agriculture. आपको एक्सप्लेन करना है जो स्टेप लिए गए हैं भारतीय government के द्वारा टू इम्प्रूव agriculture, agriculture को इम्प्रूव करने के लिए। चलिए जानते हैं। Agriculture is the major contributor in the national income and employment in the country. ठीक है, यानी कि जो agriculture है हमारे देश में वो मेजर बड़ा एक भागीदार है नेशनल इनकम में और एम्प्लॉयमेंट देने के मामलों में। The government, यहाँ पे टी कैपिटल आ जाएगा भाई, है ना। The government has taken the number of step to improve the condition of Indian agriculture. इसलिए भारतीय government ने बहुत सारे नंबर ऑफ, है ना, स्टेप्स उठाए, प्रोग्राम चलाए हैं। ठीक है, जानते हैं क्या क्या है। Abolition of the zamindari system, zamindari system को खत्म किया गया। Consolidation of the land holding, land holdings को कंसोलिडेट किया गया। Encouragement of the use of manures and fertiliser, जो बेकार वेस्ट चीजें हैं, फर्टिलाइजर्स हैं, इनको क्या करना है, एनकरेजमेंट करना है कि भाई इनका गोबर के खाद या इस टाइप की चीजें आप यूज करो, है ना, केमिकल खाद कम से कम डालो। Developing high yielding varieties of develop किए हैं हाई वैरायटीज, है ना, यील्डिंग जिनका प्रोडक्शन ज्यादा हो, जो ज्यादा पैदावार करते हैं, ऐसे सीड्स बनाए जा रहे हैं। मॉडर्नाइजेशन ऑफ agriculture, agriculture को मॉडर्नाइज किया जा रहा है। Scheme to check pest disease and local, है ना, स्कीम चलाई जा रही है पेस्ट को, कीड़े मकोड़े बीमारी पतंगे, इनको रोकने के लिए स्कीम बनाई जा रही है। Write about the states initiative for controlling price rise. State government, राज्य सरकार का क्या रोल होता है, क्या इनिशिएटिव है प्राइस राइज को रोकने के लिए, चलिए जानते हैं। Initiative for the controlling price rise क्या है? अवॉइडिंग अननेसेसरी डेफिसिट फाइनेंसिंग, है ना, अवॉइड करना अननेसेसरी डेफिसिट फाइनेंसिंग को। Restricting disposable money income in the hands of the consumer, restrict करना, रोक के रखना डिस्पोजेबल मनी, जो डिस्पोज हो सकता है मनी, जो इनकम है, in the hands of consumer, consumer के हाथों में। Building up adequate reserves of strategic material, जो भी जरूरी चीजें हैं, रोजमर्रा की चीजें हैं, उनका अच्छा खासा भंडार बना के रखना है। Introduction of system of dual marketing for controlling price rise, introduce करना एक system of dual marketing, double marketing का for controlling the price rise, price rise को ताकि हम कंट्रोल कर सकें। यानी दाम किसी चीज़ के बढ़ रहे हैं, government के पास वो चीज़ होंगी तो वो उसको मार्केट में उतर जाएगी, तो क्वांटिटी बढ़ेगी तो बाजार के, है ना, उस चीज़ के दाम अपने आप घट जाएंगे। Action against hoarders, smugglers and black market, जो होल्ड करके रख देते हैं, है ना, होल्ड करके रख लेते हैं, स्मगलिंग करते हैं, उसकी गलत चीज़ों से व्यापार करते हैं। Giving various incentives to producer to improve the supply line, है ना, और जो आपके प्रोड्यूसर होते हैं उनको क्या करना है, फैसिलिटीज देनी है, सप्लाई चेन हमारी इंप्रूव करनी है, ताकि वो उनको इंसेंटिव भी दिया जाता है कि भाई चलो तुमने बहुत अच्छा काम किया, ये लो। Resorting to to import if certain essential items are in short supply in the country, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि भाई देखो अगर अपने पास कोई चीज़ कम है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, बाहर से मंगा लेंगे, लेकिन अगर हमारे यहाँ पे क्या हो रहा, कम पैदावार हो रही है, हम बाहर भेजते तो उसको क्या करेंगे, उसके एक्सपोर्ट पे भी रोक लगाएंगे, ठीक है। तो यानी कोई चीज़ हमारे यहाँ पे कम है तो हमें बाहर से मंगानी चाहिए, लेकिन हमारे पास है लेकिन हम बाहर को भेज रहे हैं इसलिए कमी पड़ गई, तो बाहर को हम एक्सपोर्ट को भी रोक लगा सकते हैं। तो ये कुछ स्टेप्स हैं जो government कर सकती है। Describe the transport sector in India, है ना, ट्रांसपोर्ट सेक्टर को आपको बताना है।
Transport sector includes land transport, air transport and water transport. Road and railways are the major means of the land transport. जिसमें है ना लैंड की बात करते हैं उसमें रोड एंड रेलवेज होती हैं। Railways were introduce in India during the British rule, है ना, अंग्रेजों के समय में भारत में आई थी railway. These are called the lifeline of the country, और इसी को कहा जाता है lifeline of the country because these facilitate facilitate movement of the people and circulation of goods throughout the country. पूरे देश भर में लोगों को लाने ले जाने काम करती है, सामान को लाने ले जाने सबसे ज़्यादा यही करती है। नेशनलाइज इन 1951, 1951 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। Indian railway is fourth longest the world and the second longest in Asia. तो चौथे सबसे लम, नम, चौथा नंबर की जो है सबसे पूरे विश्व की बात करें तो चौथे नंबर पे आती है, और अगर एशिया में बात करें तो दूसरे नंबर पे आती है। The country's road network consists of expressway, national highways, state highways, district road and village road, है ना। और कंट्री की बात करें, रोड नेटवर्क की बात करें तो यहाँ पे क्या होते हैं, एक्सप्रेस वे होते हैं, नेशनल हाईवेज होते हैं, स्टेट हाईवेज होते हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड होती हैं और विलेज रोड्स होती हैं। Air transport was introduce in India in 1911, 1911 में आया था एयर ट्रांसपोर्ट भारत में, with a short flight over a distance of 10 kilometre from Allahabad to Naini, और इसकी डिस्टेंस केवल 10 किलोमीटर की थी इलाहाबाद से नैनी तक। This sector witness real development after independence, इस सेक्टर का है ना वो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ इंडिपेंडेंस के बाद में। चलिए वाटर ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं। Has been use in India since early age, ये तो पुराने समय से यूज करते आ रहे हैं हम। It development started after the first five year plan, पहले फाइव ईयर प्लान के बाद इसका डेवलपमेंट होना स्टार्ट हुआ। Next, write about the five year plans of India, India के फाइव ईयर प्लान्स के बारे में लिखिए। What is their importance, उनकी क्या इंपॉर्टेंस है, and how are they implemented, वो किस तरह से इंप्लीमेंट किए गए। चलिए, to provide better infrastructure for the economic growth of the planning commission was set up by the Indian government in 1950। 1950 में प्लानिंग कमीशन की स्थापना की गई ताकि Economic growth हो सके, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो सके, तो बहुत सारी चीज़ों के लिए इसकी है ना सेटअप किया गया। Plans were initiated to accelerate the pace of economic development of the country. Plans initiate किए गए, शुरुआत की गई टू एक्सेलरेट ताकि गति मिल सके, पेस मिल सके किसको, economic development of the country को। So far 12 five year plans have been completed, आज तक 12 फाइव ईयर प्लान कंप्लीट हो चुके हैं। At the completion of every five year plan the planning commission evaluate its achievement and its shortcoming. तो उसके बाद गवर्नमेंट क्या करती है, कमीशन क्या करती है, इवेल्युएट करती है कि भाई क्या क्या अच्छा रही और क्या क्या शॉर्टकमिंग यानी कमियां रह गई इसमें। The planning commission has tried to utilize the resources to the best possible extent. जो हमारे पास रिसोर्सेज है उनको पूरी तरह से अच्छे से इस्तेमाल करना है। Planning commission has encourage the development of both public and private sector, है ना। और गवर्नमेंट फोकस करती है, कमीशन फोकस करता है, एनकरेज करता है डेवलपमेंट को, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, यानी प्राइवेट चीज हो चाहे सरकारी चीजें हो।
And has establish a balance between them, और उनके बीच एक बैलेंस बिठा के रखती है। The planning commission was dissolve in 2014। Planning commission को 2014 में डिसॉल्व कर दिया गया। What efforts has been made by the government of India to reduce both rural and urban employment? ठीक है, अब आपसे पूछा जा रहा है क्या एफर्ट माना किए गए government के द्वारा to reduce both rural and urban employment, rural और अर्बन एम्प्लॉयमेंट को खत्म करने के लिए। देखिए क्या क्या है भाई, जानते हैं। Number one, the government of India has plan many schemes mainly for the rural people. ग्रामीण लोगों के लिए बहुत ज़्यादा स्कीम तैयार की गई हैं। Some of the rural self employment scheme include integrated rural development programme I R D P बनाई गई है, training of rural youth for self employment है ना, ट्राइनसेम बनाया गया, and supply of improve tool kit to rural artisans यानी सित्रा बनाया गया है। The Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act that is है ना, मनरेगा जो बनाया गया वाज पास इन 2005, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच में पास हुई थी। It is an Indian labour law and social security measure to guarantee the right to work in rural area. ठीक है, तो ये इंडियन लेबर लॉ के है, है जो सोशल क्या करता है, सिक्योरिटी देता है, measure to guarantee the right to work in the rural area, ग्रामीण इलाकों में काम करने का मौका देता है, अधिकार देता है। It was launch on second February 2006, 2 फरवरी 2006 को ये लॉन्च किया गया था। It guarantees hundred days of wages employment, और 100 दिन तो रोजगार देने का ये वादा करता है, प्रॉमिस भाई इतना तो हम दे ही सकते हैं आपको। Next, agriculture should be develop, small scale and cottage industries should be develop in rural areas to generate employment. Agriculture develop होना चाहिए, स्मॉल स्केल है ना जो industries हैं, कॉटेज industries हैं, वो डेवलप होनी चाहिए रूरल एरियाज में, ताकि जनरेट किया जा सके वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट। इंदिरा आवास योजना एंड प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आर सम अदर प्रोजेक्ट, ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो कि शुरू किए गए हैं by the government of India, भारतीय government के द्वारा, to provide employment and boost rural development. ठीक है, और इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट होगा, है ना, रूरल डेवलपमेंट होगा। There are some scheme for even the urban area, urban areas के लिए भी कुछ स्कीम है, जैसे P M R Y prime minister Rozgar Yojana, urban basic services for the poor U B S P, prime minister integrated urban poverty eradication programme P M I U P E P है, बहुत सारी हैं। तो इस तरह से आज आपने वीडियो देखा, क्या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके होमवर्क करने के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर इंपॉर्टेंट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा, किस स्कूल से आप बिलोंग करते हैं, who is your best teacher, comment box में कमेंट कीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट, इसी तरह हम आपके लिए और भी वीडियो लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए लेते हैं बाय बाय।